अरे क्या बात है, आज तो एफ वन रेसिंग कार से, मतलब आज हम लोग फार्मूला रेस खेलने वाले हैं क्या SHONJ भाई? अरे नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, फार्मूला वन रेसिंग नहीं खेलने वाले, लेकिन हाँ एफ वन कार्स ज़रूर है जिनसे कि तुम लोग आज करोगे रेस को शुरू। तो चल भाई SHINCHAN, तू ज़्यादा एक्साइटेड लग रहा है तो तू ही कर दे भाई रेस को शुरू। क्या कर रहा है, जल्दी से कोई कार चूज़ कर ले। अरे भाई इतनी शानदार शानदार है, मैं तो कंफ्यूज हो रहा हूँ कौन सी चूज़ करूँ। चलो मैं ये चूज़ करता हूँ। अरे भाई ये तो कुछ ज़्यादा ही स्पीड में चल रही है। चला चला स्पीड में ही चला, तभी तो तू ठोकेगा और नीचे गिरेगा और मेरी बारी आएगी। ओ कलवे मनहूस जुबान, अभी से ही मनहूसियत मत लगा समझे, अभी अभी तो मैंने रेस को शुरू किया है। ओ नहीं भाई साहब, ये क्या हो गया भैया, ये तो भाई साहब SHINCHAN के कार का अगला हिस्सा बिल्कुल ही भाई टूट के एक अलग ही साइड में नीचे गिर गया। ओहो ये क्या कर रहे हैं भाई, ने दिखाई नहीं दे रहा क्या क्या गया ऑब्स्टिकल है, टकरा गए फिर से रेस को। नहीं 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 नहीं, फंस गए हैं। अब क्या यहाँ से आगे निकलना होगा भाई, यहाँ पर ऑब्स्टिकल्स बहुत सारे हैं और इस एफ वन रेसिंग कार के भाई सब स्पीड कुछ ज़्यादा ही है। लेकिन अब क्या कर रहे हैं, अच्छा जंप है यहाँ पे, इसलिए थोड़ा पीछे करने की कोशिश करें, लेकिन ज़्यादा पीछे ना करें वरना टक्कर हो सकती है। क्या बात है, क्या बात है, स्पीड पूरा दिया हुआ है, एक्सेलेरेटर और ब्रेक दोनों एक साथ, गाड़ी का तो भाई पूरा धुआं निकाल दिया। ओहो ब्रेक लगता है छोड़ दिया है, देखते हैं कि जंप ले पाते हैं कि नहीं अच्छे से। बूस्टर लगाया है एक बार और और जी हाँ, बहुत ही शानदार भाई, जंप तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा किया और बच गए भैया। लेकिन नहीं, अभी हम कह ही रहे थे कि बच गए, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। अरे खड़ा हो जाओ भाई, खड़े हो जाओ। ओ नहीं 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 नहीं, जल्दी से इनको कार बचानी होगी वरना तो ये नीचे। लो भाई साहब ये क्या हो गया यार, मतलब भाई कार बचाने के चक्कर में SHINCHAN भाई खुद ही कूद गया यार नीचे। और भाई इसी के साथ SHINCHAN की भाई बेहद ही अजीबोगरीब तरीके से पहली लाइफलाइन खत्म हो गई। SHINCHAN भाई के हैरत अंगेज तरीके से आउट हो जाने के बाद अब है अपने नोबिता भाई की बारी। चलो यार नोबिता भाई, वाह नोबिता भाई ने भाई कोई टाइम वेस्ट नहीं किया, व्हीकल को चूज करने में सीधे से बैठ गए भाई। ओहो लेकिन क्या कर रहे हो भाई, पीछे वाली व्हीकल को क्यों डैमेज कर रहे हो? लेकिन भाई हमें समझ में नहीं आया कि SHINCHAN भाई कैसे आउट हो गए यार। मतलब पहली बार ऐसा हुआ है कि भाई कोई प्लेयर ऐसे आउट हुआ है, मतलब व्हीकल तो गया ही और व्हीकल को बचाने के चक्कर में खुद भी गिर गए। लेकिन ये क्या यार, नोबिता भाई के भी भाई कार की फ्रंट जो चीज़ें हैं वो टूट गई लगता है यार इसके। ओहो नहीं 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 नहीं, बच गए बच गए। मुझे लगता है कि इस कार के भाई जो फ्रंट वाला एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा वीक है। ओहो लेकिन यहाँ पर क्या फंसते हुए, और हम बात कर रहे थे SHINChan भाई की, भाई वो बहुत ही ज़्यादा अजीब तरीके से आउट हुए यार, क्या था SHINChan भाई वो? अरे मत पूछो यार, पता नहीं क्या हो गया था। अरे मैं बताता हूँ शान भाई, इसकी रात की उतरी नहीं थी, इसलिए ऐसी हरकतें कर रहा था ये। ओए तू चुप कर बने, यहीं से धक्का दे दूंगा तुझे मैं। अबे और टिंगो अपनी हाइट तो देख, घुटने के बराबर है तो मेरे, ज़्यादा बकवास मत करना, यही ना यहीं उठा के फेंक दूंगा। लेकिन यहाँ पर नोबिता भाई को भाई एक झटका लगा है भाई ट्रेडमिल से। ओ नहीं नहीं नहीं, इनकी भाई व्हीकल बच गया है, व्हीकल भाई साहब बच गया है। और वरना मुझे तो लगा था भाई कि ट्रेडमिल से ये भी नीचे चले जाएंगे, लेकिन भाई साहब साइड का बिल्कुल ही टूट चुका है इनका। अब इन्हें और भी ज़्यादा संभल संभल के चलना होगा, क्योंकि अगर ये व्हीकल भाई साहब डैमेज पूरी तरीके से हो जाता है या फिर ब्लास्ट हो जाता है तो भी नोबिता भाई की पहली लाइफ लाइन तो चली जाएगी। नहीं ओह भाई फिर से दो और टक्कर, लेकिन मानना पड़ेगा भाई काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। खैर कोई बात नहीं भाई साहब, यहाँ पर करना है भाई साहब व्हीकल को चेंज, जल्दी करो यार। अब एफ वन नहीं, अब करना है भाई साहब बाइक के साथ रेस को शुरू। लेकिन एक सेकेंड यार, ये इस बाइक को किसने गिराया है? खैर जिसने भी गिराया हो वो। नोबिता भाई तुम जल्दी से यार चलो। लेकिन जिस हिसाब से भाई साहब नोबिता भाई परफॉर्मेंस दे रहे हैं, मुझे लगता है कि शायद से ये जीत सकते हैं, क्योंकि अब तक का इनका परफॉर्मेंस बेस्ट रहा है। हो लेकिन ये बाइक चल क्यों नहीं रही, लगता है भाई साहब सीधी खड़ी चढ़ाई है ना, तो भाई साहब थोड़ा बहुत तकलीफ तो इन्हें होगी ही। ओ नहीं, यहाँ पर भाई साहब सुपर बाइक्स रखते तो शायद ज़्यादा बेहतर होता। अब यहाँ पर है डाउन स्लाइड, देखना होगा क्या अच्छे से चल पाते हैं कि नहीं। ट्रेडमिल से बच के रहना होगा, क्योंकि भाई साहब ट्रेडमिल इस स्टंट रेस में बहुत, नहीं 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 नहीं, ये क्या, ये टेढ़ी जंप, ये क्या हो गया भाई साहब। अब भी यार हम सोच रहे थे कि नोबिता भाई इस स्टंट रेस को जीत जाएंगे, लेकिन इस टेढ़ी जंप के साथ ओहो टीक भी फूट गई और नोबिता भाई की पहली लाइफ लाइन भी खत्म हो गई। नोबिता भाई जल्दी से बाइक उठाओ और पहुंचो यार फटाक से रेस ट्रैक पे। और अब है अपने कलुआ भाई की बारी। अब देखो भाई दोनों हमारे प्लेयर SHINChan और नोबिता भाई ने तो भाई अपनी पहली पहली लाइफ लाइन यूज कर ली है, और अब है अपने कलुआ भाई की बारी। देखते हैं भाई कि कलुआ भाई क्या कर पाते हैं, ये इस स्टंट रेस को जीतते हैं या फिर ये भी अपनी पहली लाइफ लाइन गवा के लाइन लगा के खड़े हो जाते हैं। खैर लेकिन कोई बात नहीं, कलुआ भाई ने कर दिया है शुरू। All the best to him कि रेस जीतने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन लक्षण नहीं लग रहे रेस जीतने के।
हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा, तुमसे ना हो पाएगा।
लो फिर से टक्कर। भाई साहब सच में इनके लक्षण नहीं लग रहे कि ये रेस जीतेंगे, लेकिन हम ओहो कंट्रोल करना होगा। अभी से ही इनकी कार में तो भाई धुआं निकलने लगा। ऑब्स्टिकल्स, लेकिन यहाँ पर ऑब्स्टिकल्स थोड़े से कम लग रहे हैं मुझे, या फिर शायद आंखों का धोखा। लेकिन क्या बात है भाई, बूस्टर की वजह से कुछ ज्यादा ही बड़ा जंप, देखना होगा कि सही वो होता ही नहीं। क्या बात है, फिर से बूस्टर का इस्तेमाल किया भाई, इतनी बड़ी जंप कि सीधा भाई इस रिंग से जाके टकरा गया था कलुआ। भाई साहब बहुत ही ज्यादा ऑब्स्टिकल्स और मुश्किलों के साथ यहाँ पर पहुंच रहा है भाई कलुआ। संभल के चलना होगा, अपनी कार पर कंट्रोल रखें तो ज़्यादा फायदेमंद रहेंगे। फिर से बूस्टर, भाई साहब बच गए, किस्मत बहुत ज़्यादा साथ दे रही है कलुआ भाई का, वरना तो अब तक तो शायद ये आउट हो गए होते। ढेर सारे ट्रेडमिल्स, इनसे बच के रहना होगा। ओ नहीं, फिर से टक्कर। ओहो हो, कलुआ भाई तो भाई बिल्कुल बॉल की तरह उछलकर बाहर गए, लेकिन बच गए किसी भी तरीके से। ओहो, और इनकी व्हीकल भी बच गया। सबसे बड़ी बात यह है कि इनकी व्हीकल बच गया, वरना तो भाई साहब इनकी पहली लाइफलाइन यहीं पे ख़त्म हो जाती। और अब हैं ढेर सारे बॉल्स, मेरे ख्याल से फिर से बूस्टर। ओ बच गए, बच गए भाई साहब, बच गए यार। क्या बात है कलुआ भाई, आज क्या खा के निकले थे भैया, आज तो तुम्हारी किस्मत को ज़्यादा ही साथ दे रही है। लेकिन भाई साहब ये देखो यार, जैसे कबाड़ी वाले के पास पड़े होते हैं, जंक यार्ड में पड़े होते हैं कार, वैसे ही भाई साहब ये एफ वन रेसिंग कार्स को यहाँ पर छोड़ गए। कलुआ भाई चल पड़ा है अपने स्टंट को कंप्लीट करने। अब है मोटरसाइकिल से स्टंट कंप्लीट करना है, तो शायद से इस पर इनका कंट्रोल हो। आई होप कि इसके साथ ये बेहतर तरीके से खेलें, वरना तो मुझे इनके हालात नहीं लग रहे कि ये जीतेंगे। यहाँ पर थोड़ी सी मुश्किलें होती हुई। अब यहाँ से डाउन स्लाइड है, उसके बाद जंप है, उस जंप पर इन्हें ध्यान रखना होगा। अगर ज़्यादा जंप ले ली तो नोबिता भाई की तरह शायद से ये भी नीचे नहीं। ओ बिल्कुल बिल्कुल सीधा जंप और कुछ ज़्यादा ही आगे जंप ले लिया है क्या। ओहो, लगता है इन्हें नज़र लग गई। अभी इतनी तारीफ कर रहे थे, अभी नज़र लग गई। ये क्या ग्लिच है, बहुत सही। चलिए कोई बात नहीं, छोटे मोटे स्टंट रेसेस में ऐसा। ओ भाई साहब ये क्या हो रहा है, दो कदम भी नहीं चले फिर से टक्कर, और इनकी डीक फूट गई भाई। कलो भाई ठीक है ना सब कुछ? अरे हाँ SHONJ भाई मैं ठीक हूँ, इतना तो होता ही रहता है। आप देखना, अब तो मैं इस रेस को ज़रूर जीतूंगा, बिल्कुल एंड पॉइंट पे पहुंच गया हूँ मैं तो। देखो भाई कलो भाई, ये भ्रम में मत रहना कि तुम एंड पॉइंट पे पहुंच चुके हो, अभी बहुत स्टंट बाकी है। लेकिन यहाँ पर करना होगा तुम्हें भाई साहब व्हीकल को चेंज। ओहो फिर से गिर गया भाई, गिरता पड़ता किस्मत के सहारे भाई साहब कलुआ पहुंच तो रहा है, लेकिन शायद से शायद ये रेस ना जीते। ओहो फिर से कर लिया है भाई व्हीकल को चेंज।
ये काफ़ी ज़्यादा छोटी और बड़ी अजीब सी लग रही है, जैसे पबजी की बग्गी हो। लेकिन कोई बात नहीं, इसके साथ भी बहुत अच्छा कर सकते हैं अगर कंट्रोल रखें तो, लेकिन नहीं भाई साहब ये <laughs> ये पहले प्लेयर है जो कि इतना ज़्यादा गिरते पड़ते हुए इस रेस को आगे बढ़ा रहे हैं, लेकिन किस्मत की बात है कि ये आउट नहीं हो रहे हैं। क्या बात है, क्या व्हीली मारी है यहाँ पर। ओहो, बूस्टर का किया इस्तेमाल, बहुत सही, वरना ट्रेडमिल से टकरा जाते हैं ये। यहाँ पर है एक जंप, बहुत ही शानदार जंप लिया है, ट्रेडमिल से बच गए। यहाँ पर भी क्या बात है, इनकी बग्गी बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से चल रही है और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग भी लग रही है बग्गी मेरे ख्याल से, क्योंकि एक ट्रेडमिल का इस पे वार हुआ उसके बावजूद भी भाई साहब कोई फ़र्क नहीं है। फिर से हुई टक्कर, नहीं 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 नहीं, कार बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी। ये तो बेहतर हुआ कि भाई इन्होंने रोक ली, वरना तो शायद से नीचे गिर जाते और इतना आगे आने के बाद इनकी लाइफलाइन ख़त्म हो जाती। क्या हो रहा है, कार को कंट्रोल नहीं कर पा रहा है या फिर कोई व्हील ख़राब हो गया है, कुछ नहीं समझ में आ रहा। लेकिन बूस्टर का किया है इस्तेमाल, क्या बात है, बिल्कुल एजिस से, बिल्कुल एजिस से इस टनल में घुसा है भाई कलुआ। वो क्या बात है भाई, सारे ऑब्स्टिकल्स। लेकिन एक सेकेंड रुको रुको रुको, कहाँ जा रहे हो भैया, कहाँ जा रहे हो? लेकिन खैर कोई बात नहीं कलुआ भाई, तुमने व्हीकल नहीं चेंज किया यार, कोई बात नहीं। लेकिन यहाँ पर अब आराम से चलना, क्योंकि इस व्हीकल की तो भाई साहब बहुत ही ज़्यादा खस्ता हालत हो चुकी है। ट्रेडमिल से बचा के, ओह आगे ऑब्स्टिकल भी है, स्पीड मैट्स हैं, इसका मतलब आगे जंप आने वाला है। जी हाँ, सामने एक जंप दिख रहा है, देखते हैं कि कलुआ भाई इस जंप को अच्छे से मार पाते हैं कि नहीं। स्पीड तो कुछ कम है, कुछ कम है, बूस्टर का किया है इस्तेमाल और क्या बात है, क्या परफेक्ट लैंडिंग की है। हालांकि भाई साहब इनके व्हीकल का आगे वाला पार्ट डैमेज हो चुका है और नहीं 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 नहीं, यहाँ पे संभल के भाई साहब, मेरे ख्याल से अब फिनिश पॉइंट बहुत ही ज़्यादा पास आने वाला है, लेकिन फिर भी इन्हें संभल के चलना होगा, क्योंकि भाई इस रैंप में ऑब्स्टिकल्स इतने सारे हैं कि पूछो मत। और वो रहा नहीं देखा, और ऊपर से भाई अपना कलुआ, एक तो ऑब्स्टिकल्स इतने सारे और ऊपर से भाई कलुए की ये फालतू गिरी। ओहो फिर से ये क्या हो रहा है, कार बिल्कुल कंट्रोल में ही नहीं आ रही इनसे। ओहो बिल्कुल भाई साहब फिनिश पॉइंट, और ये फिनिश, क्या बात है भाई, कलुआ भाई रेस जीत गए। यस, अरे रोको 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 भाई, कहाँ जा रहे हो? क्यों बैटिंगो, कैसा लगा? देखा मैं रेस जीत गया, एक ही बार में जीत गया, तुम लोग की तरह एक लाइफलाइन भी नहीं खराब की, क्या बात है। यस यस, मैं जीत गया, मैं जीत गया, बहुत दिनों के बाद फिर से मैं जीता हूँ। जी हाँ बिल्कुल सही कहा कलुआ ने भाई, इसने ये स्टंट रेस को कंप्लीट किया है बिना किसी अपनी लाइफलाइन को गंवाए हुए। लेकिन हालांकि भाई ये स्टंट रेस की जीत इसकी जीत थी या फिर किस्मत थी, ये कहना थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन खैर जो भी हो कलुआ भाई, बस दो सेकंड वेट करो यार, हम तुम्हारा प्राइस मनी जल्दी से लेकर आते हैं।
ये देखो भाई साहब आ चुका है भाई साहब कलुआ भाई का प्राइस मनी, और प्राइस मनी में भाई सिर्फ आज हैं गोल्ड इतने सारे, यही मत सोचना क्योंकि भाई साहब ये इतने सारे गोल्ड तो हैं ही, लेकिन साथ साथ ये जितने भी भाई साहब एफ वन रेसिंग कार्स हैं ये सब कुछ कलुआ भाई का है। मतलब कि ये सारा ही कलुआ भाई का प्राइस मनी होने वाला है, ये सारे सुपर कार्स और ढेर सारे गोल्ड ट्रेस। कैसा लगा कलुआ भाई? बहुत अच्छा है शॉन भाई, thank you, thank you very much. क्यों भाई टिंकू कॉन्ग्रेचुलेशंस नहीं बोलेगा? अरे हाँ हाँ कॉन्ग्रेचुलेशंस, लेकिन तू तो किस्मत की वजह से जीता है गिरते फिरते हुए। जो भी हो जीत तो गया ना। कॉन्ग्रेचुलेशन शॉन भाई। थैंक यू नोबिता भाई, शाम को पार्टी में ज़रूर आ जाना। मैं तो चला सारे गोल्ड बार्स कलेक्ट करने और सारे एफ वन रेसिंग कार्स तो मैं एयरलिफ्ट ही करवा लूँगा। तो चलो भाई मैं तो चला। तो चलो भाई करने दो यार कलो भाई को अपने प्राइस मनी कलेक्ट और पार्टी शार्टी। चलो यार हम भी चलते हैं और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक यार वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना and please do subscribe the channel to stay connected.
एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।